Hello friend, Jay Shri Krishna. ये हमारी कटिंग हो चुकी है, कटिंग देखना है तो नीचे लिंक दी गई है। ये मैं मजगी जो कल काट के रखी थी, तो मैं आज ये मजगी जॉइंट कर रही हूँ। तो एक का मुंह नीचे उल्टा रखना है और सीधे एक का सीधा रखना इस तरफ। अब ये मेरी मजगी जॉइंट हो रही है। इस तरफ सारे कपड़े की जो मजगी कटिंग की थी उनको जॉइंट करना है। अगर आपको इसको वीडियो देखना है तो नीचे लिंक दी गई है, तो आप वीडियो देख सकते हैं। इसकी इसका वीडियो एकदम इजी है और आजकल राजपूती ड्रेसों में बहुत चलन है, तो अब ये न्यू फैशन का कटिंग किया है मैंने। ये मेरी मजगी अब जॉइंट हो चुकी है। अब मैं इसके ऊपर जो गोल्डन कलर का पाइपिंग कटिंग करके रखी थी कल, वो मैं इसके ऊपर जॉइंट कर रही हूँ। इसको डबल फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इसमें जो एक उसको गुना बोलते हैं, Rajputi Dress सिलते गुना भी बोलते हैं, पाइपिंग जो भी आप बोलना चाहते हैं वो अभी मैं उसके ऊपर मैं जॉइंट कर रही हूँ। नीचे अलग धागा लेना है ताकि अपन पाइपिंग निकालते समय कोई दिक्कत नहीं आए। और इसके ऊपर आपको ये लगा देनी है सब पाइपिंग। लगाने के बाद देखो ये मेरी फिनिशिंग। फिर बाद में इसको डबल ऐसे फोल्ड करने के बाद वो नीचे अलग धागा है उससे हम जॉइंट करके लगाएंगे। अब ये मेरी कुर्ती है, ये दोनों को ऊपर जॉइंट कर देना है। दोनों गले के जो शोल्डर के ऊपर का है हिस्सा उसको जॉइंट करना है। अब ये ये जॉइंट कर रही हूँ, एक तो मैंने जॉइंट कर दिया और एक ये दूसरा वाला भी ये जॉइंट करना है। तो इसमें ये गला है और दोनों तरफ का ये शोल्डर है। अब ये जॉइंट हो चुका है। एक सिलाई और इसके ऊपर लगानी है ताकि फिनिशिंग अच्छे से आ जाए। इसको इस तरह से वापस मोड़ के इसके ऊपर एक सिलाई लगानी है। राजपूती ड्रेसों में ऊपर सिलाई लगाना बहुत ज़रूरी है। ये मेरे दोनों तरफ सिलाई लग गई है। अब मेरे अलग कपड़े की वो पाइपिंग, इससे लुक अच्छा आएगा। आप एक कलर के कपड़े का भी बना सकते हो। मेरे पास ये लहंगा इस तरह का बनाया हुआ है तो मैं अलग कपड़े की मजगी लगा रही हूँ। अब ये शोल्डर का हिस्सा है जो इसके ऊपर आपने मजगी लगानी है। ये कुर्ती को सीधा रखना है और ये पाइपिंग को इस तरह से फोल्ड करना है। और नीचे अलग धागा है, उसके हिसाब से धागे के एकदम पास में मशीन चलानी है। वो धागा अलग है, इनसे वो पाइपिंग का बराबर एक जैसा पाइपिंग आएगा। इसको थोड़ा टाइट खींच के रखना है। नीचे वाले कपड़े को टाइट नहीं खींचना है, ऊपर वो मजगी है उसको थोड़ा टाइट लेना ताकि पाइपिंग लूज़ नहीं आए। जितना आप टाइट खींचोगे उतना फिनिशिंग अच्छी आएगी। ये देखो इस तरह के पास पास में मशीन चलानी है। ये देखो मेरी फिनिशिंग देखो, एक जैसा गुना आ रहा है मेरा, एक जैसा गुना आ रहा है।
इस तरह से थोड़ा टाइट खींच के रखना है। कभी भी आप ये हमेशा याद रखना, जो भी आप पाइपिंग निकालते हो और मजगी लगाते हो उसको टाइट खींच के रखना है। अब एक बार इसके ऊपर और सिलाई लगाने से इसका लुक अच्छा आता है। इस तरफ से ये भी थोड़ा वो मशीन का जो है उसके एकदम पास में मशीन चलाएंगे तो अच्छा फिनिशिंग आएगा। जितना गुना आप अच्छा निकालोगे उतना ही कुर्ती का लुक अच्छा आएगा। ये देखो, ये मेरे पास गोल्डन कलर का है, जो भी किस हिसाब से आपके कलर में जो सिल्वर का भी आता है गुना, जो भी आप अपने कपड़े के हिसाब से निकाल सकते हो। ये देखो कितना अच्छा लुक आया, दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। और अब मैं ये दोनों तरफ लग चुकी है मेरे दोनों शोल्डर पे मजगी। अब मैं गले की लगाने जा रही हूँ। तो अब दोनों शोल्डर को बराबर पकड़ के दोनों को बराबर करने के बाद उसके बीचों बीच में निशान कर कटिंग करके यहाँ से अपन मजगी लगाना स्टार्ट करेंगे। ये दोनों बीच में निशान लगाने से मजगी एकदम बराबर हिस्से से मजगी आएगी, ताकि यहाँ पे अपन को वापस जॉइंट करना है। थोड़ा सा मुंह को एक्स्ट्रा रखना है, इस तरफ से एक्स्ट्रा रख के के बाद इसको भी टाइट खींचने के बाद ऐसे आप धीरे धीरे गोल घुमाते जाना। तो ये गला है, इसमें सलवट ना पड़ना चाहिए। इस तरह से टाइट खींच के लगानी है आपको मजगी। और ऑटोमेटिक ये मशीन आप जो गला की गोलाई है उसके हिसाब से आप सिलाई गोल गोल इस तरह से मशीन को चलानी है आपको। ये इस तरह से गले का फिनिशिंग एकदम अच्छे से आना चाहिए। जितना गले का फिनिशिंग आएगा उतना ही कुर्ती का लुक अच्छा आएगा। इस तरह से आपको ये लगानी है। ये मेरे वापस ये जो मुंह स्टार्ट किया था वहाँ पर आप वापस इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखने के बाद उन दोनों मुंह को जॉइंट करना है। इस तरह से जॉइंट कर दिया है मैंने। ये इस तरह से जॉइंट करके बराबर आप पीछे देखना है कि जहीं से मशीन को छोड़ा था वहीं पे ही स्टार्ट करना है, पीछे सलवट नहीं आना है। इस तरह से जॉइंट करने के बाद इसके ऊपर अब सिलाई लगानी है। इस तरह से वापस फोल्ड करने के बाद ऊपर सिलाई लगा देनी है आपको। ये मेरे गले की मजगी लग चुकी है, अब मैं ऊपर सिलाई लगा रही हूँ। चलिए यहाँ से सिलाई स्टार्ट करते हैं ऊपर।
ये मेरी सिलाई ऊपर वाली सिलाई नीचे ये इस तरह से थोड़ा टाइट खींच के रखना है और एकदम गोल गोल घुमाते जाना है। मेन गले का हमेशा कुर्ती में ध्यान रखना, गले में एक भी सलट नहीं पड़ना चाहिए। ये देखो कितनी अच्छी फिनिशिंग आ रही है, एक जैसा गुण आ रहा है मेरे Rajputi Dress में। ये मेरे गले की मजगी लग चुकी है। अब इन दोनों शोल्डर के वो नीचे वाला भाग को जॉइंट करना है, जो फड़का है वहाँ तक सिलाई लगानी है। नीचे दोनों तरफ फड़के छोड़े हुए हैं और ये दोनों को बराबर करने के बाद यहाँ पर दोनों तरफ सिलाई लगाना है। ये फड़के तक सिलाई लगा रही हूँ मैं। इसको वापस इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये दोनों तरफ सिलाई लग चुकी है मेरी। ये राउंड एप्पल कट कुर्ती है, इसको एप्पल कट कुर्ती बोलते हैं, राजपूती एप्पल कट कुर्ती बोलते हैं। अब इस पीछे की तरफ बीचों बीच में मजगी लगाना स्टार्ट करना है। जब वो कोने वाली कुर्ती होती है तो एकदम कोने से स्टार्ट करते हैं और ये इसको बीच में से मजगी स्टार्ट करनी। गोले में लेंगे तो एकदम थोड़ा सा अच्छा लुक नहीं आएगा, इसलिए पीछे एकदम बीचों बीच में लगाना स्टार्ट करना है मजगी को। और आप इसी तरह जो गले में लगा रहे थे मजगी, उसी तरफ आप ये गोल गोल मशीन इस तरफ से ये हाथ में कपड़ा उस ऑटोमेटिक ऐसे ही गोल गोल घूमती रहेगी। आपको सिर्फ मजगी खींच के ही रखना है, नीचे वाले कपड़े को नहीं खींचना है हमेशा। और ये देखो मेरी पाइपिंग अच्छी आ रही है इसमें भी। मजगी को आप टाइट खींच के रखना है, नीचे वाले कपड़े को खींचना नहीं है, ये हमेशा ध्यान रखना है। इसमें एकदम वो तो इजी है। आजकल राजपूती ड्रेसों में बहुत ज़्यादा Rajputi Dress चल रही है, बच्चों की भी है, बड़ों के लिए भी है, सबके लिए राजपूती ड्रेसों में बहुत चलन है। कोई भी फंक्शन में आजकल Rajputi Dress ज़्यादा पहनते हैं सब लोग। और इस तरह से सही, ये कोई इजी नहीं है, एकदम हार्ड नहीं है, इजी है। वो कोने वाली है और ये गोल है बस, बाकी वो राजपूती कुर्ती वाली वही कुर्ती यही है, सिर्फ ये गोल नीचे वाला ये गोल कटिंग है। इसी तरह से मजगी लगा देनी आपको। मजगी लगाने के बाद में देखना मेरी कुर्ती का कितना अच्छा लुक आएगा। एक बाग में तो लग चुकी है मजगी, ये देखो कोई भी सलवट नहीं है इसमें, एकदम अच्छे से ये है। और इसी तरह आगे वाले भाग में भी टाइट खींच के रखना है मजगी को, नीचे वाले कपड़े को लूज छोड़ना है, उसको बिल्कुल खींचना ही नहीं है, सिर्फ ऊपर वाले को खींचना बस। ये मजगी लग चुकी है, इसको भी बीच में जॉइंट कर देना है आपको।
दोनों मुंह को जॉइंट करके सिलाई लगा देनी है आपको। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद ये एक्स्ट्रा कपड़ा उसको कटिंग कर देना है। ये मैंने एक्स्ट्रा कटिंग कर दिया और इसको वापस इस तरह से फोल्ड करके मशीन चलानी है आपको ऊपर। एक सिलाई लगाने से कुर्ती की मजगी हमेशा बैठ जाती है, इसलिए राजपूती ड्रेसों में ऊपर सिलाई लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो पाइपिंग है उसका लुक अच्छा नहीं आता, इसलिए अपन ये मजगी पे ऊपर सिलाई लगाते हैं। ये देखो मेरे एक जैसा गुणा आ रहा है, कुर्ती का लुक भी बहुत अच्छा है, इसमें कोई भी सलवट नहीं है। ये देखो अब ऊपर सिलाई लगाते वक्त आपको कोई टेंशन नहीं है, बिल्कुल एक जैसा गुणा आया हुआ है। और आपको इस तरह से सिलाई लगाने के बाद ये देखो एकदम गोले में मजगी आ रही है, ये एकदम मजगी गोले में आ रही है और फिनिशिंग भी अच्छी आ रही है। Rajputi Dress में आपको फिनिशिंग अच्छी करनी है, जितनी फिनिशिंग अच्छी आएगी उतना ही राजपूती कुर्ती का लुक अच्छा आएगा। अब ये कुर्ती मेरी बन चुकी है, देखो एक जैसी कुर्ती है, नीचे से एप्पल कट कुर्ती बोलते हैं इसको। ये गला है, शोल्डर है दोनों, ये पीछे वाला भाग है, एक भी सलवट नहीं है। अगर आपको राजपूती ड्रेसों में, पोशाकों में वीडियो देखना है तो मेरे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री कृष्णा।